अधिन्न दाना विर्मनी सिखा प्रदंस माधियामी और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम यहां दुन जात क्यों इतनी मैनित करें हैं? इसका परपज क्या है? उदेश्य क्या है? कुछ शाती जो नए आते हैं वो बीच-बीच में पूछ भी लेते हैं कि हम जुड़के करेंगे क्या इनका उद्देश्य क्या है कुछ लोग हमें से ही जो इतने नम से जुड़े हैं उनको भी संकार रहती है कि करेंगे क्या इसका सीधा सार एकनम सिंपल सा मकसद है कि जो कि जो हम सब लोगों के अधिकार बाबा साब ने हमें एक इंसान के रूप में अधिकार दिलाए थे बराबर बैठने का बराबर खाने का अच्छे कपड़े पहनने का हर चीज में हमें बराबरी दी थी बराबरी तो कुछ दो-च्यार परसेंट तक आई थी लेकिनों कुछ से हमारे ही स्वार्थी लोगों के कारण मन्भुद्धी लोगों के कारण या और दुसरे सब्द भी बोल सकते हैं उनकी वज़े से हम उसको अचीव नहीं कर पाएं अचीव नहीं करके उटे हमारे जो अधिकार हमें मिले थे उन अधिकारों को दिन परति दिन चीना जा रहा है और हम सब लोग जो एक प्लेट फॉर्म पर एक होना चीए था इंसान के रूप में इंडियन बोला था और जाती खतम करके शिर्फ बीट्यूल कास्ट नहीं कि यह जो जाती होगे जो ठपे हमारे लगे उनको तोड़के एक सिर्फ बीट्यूल कास्ट लेकिन कुछ लोगों के दिमाथ में अब भी भी नहीं आया जो पढ़े लिखे अपने आपको बहुत हैं कि हम तो बहुत बड़े हैं वो आज भी अपने जाती का पिछे में लगाते हैं जाटन लगाते हैं तरह तरह के टाइटल लिखते हैं जिससे वह आपकी पहचान पहले ही पता लग जाता कि यह किस कम्मुनिटीश है जबकि बाबा साब ने एक दम इसके अपर बिलकुल प्रतिमंद लगाया थी कि कोई भी आगे कि मुझे विश्वास है कि जितने आजमीस में जुड़े होए हैं दो च्यार को छोड़के सभी ने एनी ही लेशन उपकास जरूर पड़ी होगी जाती का इतना कड़ा विरोध किया है तो उस टैम तो देश अजाद भी नहीं हुआ था उस टैम उन्होंने गरंत लिख दिया था जाती तोड़ो लेकिन फिर हमारे लोगों के दिमाख में आज तक पता नहीं यह बात क्यों घर किये हुए है कि हम जाती का जो बहुत बड़ इस देश में कास्टें तो बहुत है क्या उनके साथ जो होती है कभी आपने कभी पेपर में कभी टीवी में सुना है नहीं सुना क्यों नहीं सुना क्यों वो सब एक है हमा हम एक इसलिए नहीं है कि हम या तो बाबा साब का जो दम है ज्यान है पुछत कर वो हमें पड़ी नहीं है आज भी जो इस देश में सद्धियों से जो इन लोगों में पाखंडवाद इस देश में चलाया हुआ था किसी के शिपजी के नाम पे हनुमान के नाम पे भगवान के नाम पे सरस्वती के नाम पे दुरगा के नाम पे पुझापाट के नाम पे वो हमारे दिवाख में और घर में इतना बुरी तरे घर कर गया है कि वो निकलता नहीं है और उसी की वज़े से हम आज भी एक नहीं हो पा रहे हैं मैं समझता हूँ कि हम सब लोगों ने इदर उदर जांकने की वज़ाए अपना दिमाख लगाने की वज़ाए तो बाबा सामने में पुष्ट के तो बहुत लिखी हैं देश और समाज को उस्धारने के लिए लेकिन जो दो गरंत एक एनिलेशन और कास्ट और रिडल जो हिंदू ध्रम की पहलियां वो सब एक बार नी दो तिन बार पढ़नी चाहिए उसका अनुसरन करना चाहिए कुछ लोग बड़ी बड़ी पोस्टों पर चले गए आज भी लेकिन बाबा साब ने हमारे देश के लिए हमारे समाज के लिए क्या काम किया वो आज भी नहीं जा देश का और समाज का बला हो सकता है प्रगति हो सकती है तो सविधान भी हम सब लोगों ने पढ़ना चाहिए और उसी का अनुसरन करना चाहिए इसलिए मैं जितने भी समानिसातिश में जुड़े हुए है इनसे विंती करता हूं कि हमारा एक ही ही उदेश्या है कि हम से ज्यादा जल्दी से जल्दी अपनी सोसाइटी को जिसको हम सी एस टी ओबीशी बोलते हैं वो सब एक प्लेटफरूम पर आ जाए और जो हमारे अधिकार थे हमें मनुश्य कहलाने के जो अधिकार मिले थे अच्छे वस्तर पहने के अधिकार मिले थे अच्छा खाना खाने क अधिकार मिले थे उनको हम बचा बचा ले क्योंकि आप दिनों दिन देखी रहे हैं कि हमारे इतने हर पांच साल में हर स्टेट में अमेले भी बनते हैं मंत्री बनते हैं एंपी बनते हैं लेकिन हमारे अधिकार दिनों दिन चिने जा रहे हैं खतम किये जा रहे हैं तो किसी भी कोने से किसी भी इंडिया के किसी भी कॉर्णर से कोई भी संग्ठन कोई भी समुदाए उसका विरोध नहीं करता कि हमारे अधिकार यह क्यों चीने जा रहे हैं जब क्यों जो एंटी सोशल एलिमेंट है जो सद्यों से इस देश को तोड़ने पर लगे हुए और अपने कर दो ग्रीबी खतम कर दो भर्ष्टाचारी खतम कर दो वो बिलकुल नहीं बोलते शिरफ रिजिर्वेशन खतम कर दो कास्ट की रिजिर्वेशन तो इसलिए मेरे समानी साथियों से मैं एक ही विंती करता हूं कि हम सब ने अपने गिले शिक्वे बुढा करके एक प्लेट इनसान के रूप में अपने जिवन में जो एक मुनिश्य का पैदा होते होने के बाद और मरने तक जो एक उसका उदेशय होता है जीने का जिन्दी का इंज्वाए लेने का या एक मुनिश्य के रूप में जीने का उस तरह हम भी एक इनसान के रूप में इस देश में अपन पर पहुंच गए लेकिन जो जाती का जो ठपा है ओ नहीं छूट रहा आज भी राष्ट्रपती बनता है तो उसको भी दलित बोलते हैं रामनात गोविंद बाद में बोलते हैं पहले दलित बोलते हैं दलित बना दिया हमने तो ऐसा हो क्यों रहा है हम जैसे जो अपने आपको समझते हैं इनके कारण हो रहा है यदि हमारा संग्ठन हो यदि रामनात गोविंद के पिछे एक पावर खड़ी हो तो उनकी ताकत नहीं है कि वह उसको दलित लगा देया हमें कोई अच्छूत बोल देया सुद्र बोल दे और वह हमारे उपर एट्रोशिटी कर दे कास्टे हमारे देश के अंदर चोड़े-चोड़े सुमधाएं हैं क्या कभी आपने सुना हैं उनकी बेहन बेटी के साथ ऐसा हो गया क्या कभी आपने सुना हैं उनको घोड़ी से उतार दिया क्या कभी सुना हैं उनको पानी मंदिर में जाने नहीं दिया लेकिन हमारे साथ ही क्यों क्योंकि हम आपस में इतने बुरी तरह एक दुसरे से इरिशा करते हैं, बटे हुए हैं, उसी के कार्ण ये हो रहा है, और इसलिए जो 10-11, लगबग 11 मेने हम होगे हैं हम सब लोगों को, यहां इस प्लेफोरम पे सभी का दुख दर्ग लेके जो हम चिंता मगन हैं सभी साथी हमें और मैनित करने की जूरत है, और एक दूसरे की कमी ने निकालके, जो हमारे अंदर, जो हमारे दिमाथ में, हमारी सोच में, हमारे कर्म में, जो कमी रह गी है, उसको दूर करके हम एक हो जाएं, एक हो जाएं, एक हो जाएं, और जितना जल्दी हो जाएं, उतना ही किसी heatsinkoल को पता है आज भले ही हम को करोन को मैलयों मेरे रहे हैं सभी हम आज से लगबं नी तो दीगादा सभीके दादा झोपियों में थे अज हम मैलों में में e लो में शिर्फ और शिर्फ थैब कि मिदोल जिसने अपने 44 बच़े हो दिये हैं और जो दिन कि जो जिसको हम शुदर बोलते हैं या डाउन प्रोडरन बोलते हैं उनके अधिकारों को दिलाने के लिए पुरे संसार में घूम घूम के दिन रात लगा करके इतनी मेहनत करके पढ़के उन्होंने अधिकार हमारे सुर्ख्षित किये और एटोमेटिक वो अधिकार हमें मिलत थे लेकिन हम एक ने होने के कारन हमारे सामने या दिकार जा रहे हैं और हम चुब बैखे रहते हैं पारलियमेट में आपने WIT करके हमारा विरोद कर रहे हमारे अधिकारों है उसके लिए हमारा समाज है कि हम एक दूसरे की टांग खेंचने हैं तो चीने जा रहे हैं उसको रोके हैं तो उडिकार आज तक नहीं दिये उन अधिकारों को जल्दी से जल्दी प्राप्त करें ताकि हमारे जो आने वाली जो पिड़ी है वो शुक्की नीन, शुक्की चैन और आराम और एक इनसान के रूम में जिसकें तो इनी सब्दों के साथ मैं सभी समानित साथियों का अर्दय से स्वागत करता हूं कि आप सब में हम सब लोग मैनत कर रहे हैं और मैं एक और रिक्वेस्ट करता हूं सभी सातियों से कि ये मिटिंग के साथ-साथ हमें इसको जमीनी हकिकत में अमली जामा पहनाना पढ़ेगा ताकि जहां हमारी टीम हो, वहां कम से कम कोई भी हमारे समाज के उपर थोड़ा सा भी आख उ इन वहां हमें क्टी है तो तो बिना पताए ही जैसे लगता है तो उसके पास जा के हमें उसकी मदद करनी चाहिए कोछ आदम ही जोड़ें कि जल्दी से जल्दी एक हो जाएं जतना जल्दी हमारे अधिकार हमारे पास जाएंगे जैसा कि सब कोई जानता है अच्छी तरह कि एकता में शक्ति होती है तो यह अनपड़ आदमी को भी पूछो कि दस आदमी यदिक हो तो उनके पास आने के लिए हमसे कम नो आदमी या दस के दस आने से तो भी दस बार सोचेंगे हाँ ग्यारा हो जाएंगे तो उनक विंति करता हूं कि जल्दी से जल्दी जहां भी हम हो वहीं जुड़ जाए जिस भी वास्ता में हो उसी वास्ता में जुड़ जाए एक हो जाए जय बीम नमववदाय को ज्ट जाए आज करीबं दस महिना से उपर हो चुका है हम लोग प्रति दिन आठ वजे से लेकर के दस वजे थक वीदव की कुल को सुनने के लिए और उसमें जुड़ने जुड़ने के लिए एक इस एप के माध्यम से जुम एप पर प्रति दिन उपस्थित रहते हैं उसी क्रम में हम सब जब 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 जुड़ने का सर एक ही उद्धेस हम सब का है कि जुड़ने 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 ज जय भीम जय वारत इसी के साथ मैं समाप करता हूं सर। जय भीम जय वारत इसी के साथ में समाप करता हूं सर। आप यूटूब पर चला सकते हैं अपनी नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं हैं आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पुझी आपकी है धन्यवाद सेनं गचा मी संगम स्रेण गच्चा मी संगम स्रेणं गच्चा मी दूतियं पी बुद्धं सर्णं गच्छाम। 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 दूतियं पी संदं सर्णं गच्छाम। साथू, साथू, साथू